Hello everyone, hello. सो कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग बढ़िया होंगे, ठीक है, मस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे। सो, आज हम डिस्कस करेंगे map based MCQs geography के। बहुत बहुत स्टूडेंट्स ने मुझे मैसेज किया था कि सर geography के maps हम पढ़ तो लेते हैं, लेकिन क्या क्वेश्चंस आते हैं, कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उन चीज़ों के बारे में भी आप डिस्कस कीजिए। तो उसी को चीज़ को लेके ये मैं MCQs आपसे आज डिस्कस करूंगा। और ये MCQs करंट न्यूज़ में भी रहते हैं, और ये I mean ये जो लोकेशंस हम बात करेंगे ये न्यूज़ में भी रहती हैं, और ये प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में भी आए हुए क्वेश्चन है। ऐसा नहीं होता कि प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के जो लोकेशन बेस्ड क्वेश्चन है या geography मैप के क्वेश्चन है वो इंपॉर्टेंट नहीं होते, क्योंकि वो कहीं ना कहीं करंट में भी कहीं ना कहीं चल रहे होते हैं, आपको पता होना चाहिए। और ध्यान रखना है जो करंट में जो आपके जगहें या लोकेशंस न्यूज में होती हैं वहां से क्वेश्चन आता है, और उसको भी मैंने यहाँ पे डाला है कि हाँ geography में उस लोकेशन बेस्ड चीजों के ऊपर भी हमने थोड़ा सा ध्यान दिया है। और इसमें इंडियन geography के मैप के क्वेश्चन भी हैं, वर्ल्ड geography के भी क्वेश्चन हैं, और डिफरेंट डिफरेंट चीजों के क्वेश्चन हैं जहां पे आपको मैप की जरूरत पड़ती है, जहां पे आपको फोटो देख के ही समझ आता है कि what is this, ठीक है ना, कि मैप देख के या कोई पिक्चर देख के उस तरीके के क्वेश्चन हमने इसमें किए हैं। तो बहुत मजा आएगा आप लोगों को। और इस क्लास को लेके आ रहा हूं मैं, मेरा नाम है Dr Vipan Goyal, जैसा कि आप सबको पता है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को, बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बता दूं, आप मुझे इन डिफरेंट Social Media के ऊपर आप फॉलो कर सकते हो, लेकिन सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो है टेलीग्राम का चैनल, क्योंकि टेलीग्राम चैनल के ऊपर सारे लेक्चर्स, पीडीएफ सब कुछ शेयर किया जाता है। तो आप यहाँ पे जुड़ जाइए। इन सबके जो लिंक हैं हमारे डिफरेंट Social Media हैंडल्स के, वो आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन और कॉमेंट सेक्शन में मिल जाएंगे। अगर आप गवर्नमेंट एग्जाम्स की आप तैयारी कर रहे हैं, One Day Exams की आप तैयारी कर रहे हैं या पीसीएस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, तो आप मेरे पेड कोर्स ले सकते हैं। ये सारे पेड कोर्स मेरे द्वारा बनाए गए हैं। अगर आप पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो मैं आपको कहूंगा State PCS Mahapack का परचेज कीजिए, जिसमें हमारे chapter wise topic wise theory पड़ी हुई है, chapter wise topic wise MCQs पड़े हुए हैं, और डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हैं यहाँ पे। और जिस तरीके से आजकल State PCS के एग्जाम्स के क्वेश्चन आ रहे हैं, one and two, none of these, all of these, थोड़े से इन डेप्थ वाले, वो भी हमने इस PCS Mahapack में क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, तो आप ले सकते हैं। और अगर आप One Day Exams की आप तैयारी कर रहे हैं या SSC की तैयारी कर रहे हैं, तो मैं कहूंगा आप SSC Mahapack लीजिए। इसमें भी सेम चीजें, chapter wise topic wise question, theory भी पड़ी हुई है, और प्लस हमने यहाँ पे जो आजकल का ट्रेंड है या टीसीएस वाले क्वेश्चंस हैं वो हमने यहाँ पे डिस्कस किए हैं। इन सभी कोर्सेज की जो जानकारी है वो आपको Study IQ ऐप और वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगी। आपने Study IQ ऐप और वेबसाइट डाउनलोड कर लेना है। तो जैसे आप डाउनलोड करेंगे ना, Study IQ ऐप और वेबसाइट डाउनलोड करेंगे तो आपको वहां पे सर्च बार में डाल देना SSC Mahapack by Dr Vipan, State PCS Mahapack by Dr Vipan, तो सर्च बार में आपको दिख जाएगा। फिर भी कोई दिक्कत आती है तो मैंने यही लिंक जो है डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में भी डाल रखे हैं, वहां पे क्लिक करना और अपना कोर्स परचेज कर लेना। ओके, और यहाँ पे एक चीज और बता दूं कि आप एक, इस कोर्स को ले सकते हैं, आपको एक कोड यूज करना है शिवा, तो आपको ये कोर्स जो है एक साल की वैलिडिटी के लिए मिल जाएगा बारह सौ निन्यानवे रुपए में, जस्ट वन टू डबल नाइन रुपीज में आपको ये कोर्स मिल जाएगा। तो देख लेना, अगर आपको अच्छा लगे परचेज करना है तो आप कर सकते हैं, ठीक है। और इन सबके जो लिंक है डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिल जाएंगे आप लोगों को। और अगेन मैं बात कर रहा हूं कि टेलीग्राम चैनल के साथ हंड्रेड परसेंट यहाँ पे ज्वाइन करना है आपको, ओके, क्योंकि यहाँ पे जितने भी लेक्चर्स हैं, पीडीएफ्स हैं, सब कुछ मैं यहाँ पे शेयर करता हूँ। तो चलते हैं जी, स्टार्ट करते हैं आज के इस लेक्चर सीरीज को बढ़ाते हैं आगे और पहला क्वेश्चन हमारे स्क्रीन के ऊपर देखते हैं।
तो पहला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, the lake created by Aswan dam in Africa is. जो असवान बांध है उसके ऊपर कौन सी झील देखने को आपको मिलती है, तो देखते हैं आपके मैप में। तो ये देखिए जी, ये है आपका Aswan dam and, and the river is, the river is Nasir is the very important. This is the river, river Nasir के ऊपर जो है असवान डैम देखने को आपको मिलता है और ये अफ्रीका के अंदर है और वर्ल्ड का बिगेस्ट आर्टिफिशियल लेक है Nasser, biggest artificial lake, one of the biggest artificial lake जो अफ्रीका में है। और लेक नासिर जो है एक रिजर्वायर है, ये कहाँ पे देखने को आपको मिलता है, इजिप्ट का जो साउथ वाला हिस्सा है और सूडान का नॉर्थ वाला हिस्सा है, उसके बीच में हमें देखने को मिलता है। This is very important. Answer इसमें क्या बनेगा, that is C option, that is Nasir is the correct answer. Chad Victoria Tanganyika जो है ये क्या है वो भी मैं आपको दिखाता हूं। यहाँ पे देखिए, सो ये is a lake Chad, very important. Lake Chad जो है ये आपकी अगेन अफ्रीका में आती है, लेकिन यहाँ पे आपसे पेपर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इसकी सराउंडिंग कंट्रीज बताइए कौन सी हैं। तो lake Chad, Chad, Niger, Nigeria और कैमरून, ये इनकी सराउंडिंग कंट्रीज देखने को हमें मिलती हैं। This is very very important. And here is the lake Victoria. Lake Victoria is also in the Africa. ये वर्ल्ड की लार्जेस्ट ट्रॉपिकल लेक है, ट्रॉपिकल लेक सबसे बड़ी, ठीक है। और सेकंड लार्जेस्ट जो है आपकी फ्रेश वाटर लेक है, सेकंड लार्जेस्ट फ्रेश वाटर, क्योंकि फर्स्ट कौन सी है, लेक सुपीरियर। लेक सुपीरियर जो है सबसे बड़ी है जो कि नॉर्थ अमेरिका में है। और सेकंड फ्रेश वाटर कौन सी है, लेक विक्टोरिया। लेक विक्टोरिया जो है तीन कंट्री के साथ बाउंड्री शेयर करती है, कौन कौन सी, तंजानिया, Uganda and the Kenya. अगर आपसे पेपर में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाए कि लेक विक्टोरिया की सबसे बड़ी बाउंड्री शेयर किसके साथ होती है, दैट इज तंजानिया। 51%, 51% बाउंड्री यहाँ पे शेयर होती है। युगांडा के साथ 44% है और जो लीस्ट है वो है, अ, 5%, that is, that is with the Kenya. Very important. यहाँ पे है जी आपकी लेक तंगा, अ, तंगानिका और तंजानिका। अब ये जो सराउंडिंग कंट्रीज है यहाँ पे चार आती हैं, जैसे आपकी अगर मैं बात करता हूँ demo, democratic Republic of Congo number 1, the second one is Burundi number 2, and number three, three is a Zambia and the number 4 is a Tanzania. तो यहाँ पे चार बाउंड्री शेयर की जाती हैं यहाँ पे। और लेक तंजानिका जो है ये लॉन्गेस्ट आपकी फ्रेश वाटर लेक है, longest fresh water lake, very important question. Okay, चलिए जी आगे बात करते हैं। रिवर गंगा की इनकी ट्रिब्यूटरीज के बारे में बताना है, ईस्ट से वेस्ट डायरेक्शन में कौन सी चलती हैं, इसका करेक्ट ऑर्डर बताना है। तो पहले तो रिवर गंगा देखते हैं यहाँ पे। So here is a river Ganga, ये भागीरथी है और ये अलकनंदा है। ये मिलते कहाँ पे हैं? देवप्रयाग में मिलते हैं और वहाँ से आपकी रिवर स्टार्ट हो जाती है, that is river Ganga start हो जाती है। और गंगा रिवर जो है आपकी फ्लो करती है उत्तराखंड से, यूपी से, बिहार से, झारखंड से एंड देन वेस्ट बंगाल में, और ब्रह्मपुत्रा के साथ वहाँ पे डेल्टा बन जाता है। नाउ इज द ट्रिब्यूटरीज. अगर मैं बात करता हूँ, ये गंगा है, ठीक है, ये गंगा है, ये डार्क कलर में देख रहे होंगे आप लोग, ये गंगा चल रही है। गंगा की जो इस साइड वाली नदियाँ हैं वो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं और गंगा के इस साइड वाली जो हैं वो राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं। क्लियर? अगर मैं राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज की बात करता हूँ, यहाँ पे देखो रिवर यमुना, चंबल, ठीक है, यहाँ पे जो है बेतवा है, केन है, ठीक है, सिंध है। So all these are Banas है, these rivers are the, uh, right bank tributaries of the river Ganga. अगर लेफ्ट बैंक की अगर मैं बात करता हूँ, यहाँ पे रामगंगा है, ये लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है। और उसके बाद अब अगर हम बात करें ये घग्गर है, ठीक है, और कोसी की बात करते हैं और ये गंडक की बात करते हैं, ये इंपॉर्टेंट वाली हैं जो मैं आपको टिक करवा रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। So all these are the आपकी left bank tributaries. Now the question is कि यहाँ पे आपको बताना है correct order east to west direction में कौन सा है। ईस्ट टू वेस्ट का मतलब क्या हुआ यहाँ पे कि यहाँ से ईस्ट हो गया, ये हो गया वेस्ट, ठीक है, तो मतलब इधर की तरफ हमने जाना है। तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं, यहाँ पे अगर बात करते हैं तो कोसी आ जाती है, कोसी के बाद जो है आपकी यहाँ पे गंडक आ जाती है, गंडक के बाद जो है यहाँ पे आपकी घग्गर आ जाती है एंड देन उसके बाद आपकी गोमती रिवर आ जाती है जो ऑप्शन में है, ठीक है। कोसी, गंडक, घग्गर एंड गोमती। तो इसका आंसर क्या बनने वाला है? कोसी, गंडक, घग्गर एंड गोमती। तो 2 1 3 4 बनेगा right answer, answer number B. Very very important question, answer number B is the right one, very very important question.
Now the strait of Malacca जो सिचुएटेड है वो कहाँ पे है, तो देखते हैं। देखो जी, here is a strait of Malacca. Strait of Malacca अगर मैं बात करता हूँ, यहाँ पे है अंडमान सी और ये है आपका साउथ चाइना सी। यहाँ पे आपको लिंक करवा रहा है कौन, that is the strait of Malacca, very important. और अगर हम बात करें स्ट्रेट ऑफ मलक्का जो है, ये है strait of Malacca. Strait of Malacca जो है ये किसमें देखने को आपको मिलता है, that is Indonesia and the Malaysia, इसके बीच में भी देखने को हमें मिलता है। और हम ये भी कह सकते हैं कि ये जो हमें देखने को मिल रहा है माले पेनिसुला और इंडोनेशियन आइलैंड ऑफ सुमात्रा। यहाँ पे अगर मलक्का की बात करते हैं, यहाँ पे आपका that is a Malay peninsula है और इधर जो है आपका इंडोनेशियन, अ, जो है आपका इंडोनेशियन, अ, आइलैंड ऑफ सुमात्रा देखने को हमें मिलता है। और ये स्ट्रेट ऑफ मलक्का ऐसे नहीं है कि ये कुछ ऐसी ही चीज़ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। रीज़न बीइंग क्योंकि ये शॉर्टेस्ट रूट है, ये स्ट्रेट ऑफ मलक्का जो है एक शॉर्टेस्ट रूट है, इसकी स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। शॉर्टेस्ट सी रूट कैसे है, ये मिडल ईस्ट और ईस्ट एशिया के बीच में सबसे शॉर्टेस्ट रूट आपको पड़ता है। और इस, अ, इस स्टेट से वर्ल्ड का 60%, अगर मैं बात करूं 60% जो ट्रेड है वो यहां से होता है। क्योंकि अगर हम बात करें ऑयल सप्लाई की, ऑयल सप्लाई की, क्योंकि ये मिडल ईस्ट से होती है, तो ऑयल सप्लाई के लिए, अ, जो है ये सबसे ज़्यादा, अ, महत्वपूर्ण स्रोत है, क्योंकि यहाँ से ट्रेड होता है। और सबसे बड़ा कंज्यूमर चाइना और जापान यहाँ से ही आपका ट्रेड मतलब ऑयल लेके जाते हैं। और हमने इस चीज़ को बचाने के लिए हमारे, क्योंकि अंडमान निकोबार इस साइड पे है ना, अंडमान निकोबार, तो यहाँ पे हमने अंडमान एंड निकोबार कमांड का भी इस्तेमाल किया है ताकि हमारा इंटरेस्ट बना रहे। अंडमान एंड निकोबार कमांड जो कि क्रिएट किया गया था 2001 में, ताकि इस strategic interest south east Asia के अंतर्गत हम अपने मिलिट्री एसेट्स को लगाएँ और इस आइलैंड्स को यहाँ पे प्रोटेक्ट रखें। तो here is the strait of Malacca, very very important question. तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो कहाँ पे है, that is the Indonesia and the Malaysia, answer number B. When the Gulf Stream crosses the Atlantic Ocean it is known as, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है ये। तो देखिए जी, यहाँ पे बात करते हैं, अगर हम बात करते हैं आपके ये गल्फ स्ट्रीम की, ठीक है, तो गल्फ स्ट्रीम जो है आपका क्रॉस कर जाता है, जब अटलांटिक ओशन को क्रॉस कर जाता है तो ये आपका बन जाता है नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट। समझ में आया, नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट। तो पहले तो आंसर टिक करते हैं, फिर इसको डिटेल में डिस्कस करते हैं। Answer number D, North Atlantic drift. Okay, अब मैं बात करता हूं यहां पे आपके पूरे ओशंस की। ये नॉर्थ अटलांटिक, अ, ओशन की बात करते हैं यहां पे। अगर हम बात करें यहाँ पे नॉर्थ अटलांटिक करंट जो है आपका, ये वाला नॉर्थ अटलांटिक करंट जो है आपका, ठीक है, ये, अ, इसको हम और क्या कहते हैं, नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट के नाम से भी जानते हैं और नॉर्थ अटलांटिक सी मूवमेंट के नाम से भी इसको जाना जाता है।
ठीक है। और, अ, यहाँ पे एक चीज़ देखिए जी, यहाँ पे जो आपका साउथ इक्वेटोरियल करंट है, ये वाला, ये इक्वेटोरियल करंट है, ये साउथ इक्व-, ये नॉर्थ वाला है, नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट, ये साउथ वाला इक्वेटोरियल करंट जो है ये, अ, क्रॉस करता है और इसकी जो नदर्न ब्रांच होती है ये आपकी नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट की तरफ चली जाती है एक, एक डायरेक्शन में, और ये आगे जाके जो है, अ, एक डायरेक्शन इधर चली जाती है जो कि आपका कैरेबियन करंट बनता है। कैरेबियन करंट जो है आपका कैरेबियन सी से क्रॉस करके, गल्फ ऑफ मैक्सिको से क्रॉस करके, जैसे ही गल्फ ऑफ मैक्सिको से क्रॉस करता है, ईस्टर्न बाउंड्री जो एंटलीज करंट की ईस्टर्न बाउंड्री होती है वो यहाँ पे आके मिल जाता है और ये नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट आगे अट-, अ, एंटलीज करंट बनता है और एट the end ये कैरेबियन करंट से क्रॉस करके गल्फ ऑफ मैक्सिको से क्रॉस करके यहाँ पे जब जुड़ते हैं तो यहाँ पे ये आपका बन जाता है फ्लोरिडा करंट, फ्लोरिडा करंट। और फ्लोरिडा करंट जो है आगे फ्लो करता है आपका और यहाँ पे ये बन-, जाना जाता है गल्फ स्ट्रीम के नाम से। और जैसे ही गल्फ स्ट्रीम आगे क्रॉस करती है, ये स्टेट को क्रॉस करती है, नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट बन जाती है, नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट बन गई और यहाँ से इधर को आता है आपका लैब्राडोर करंट। ये गल्फ स्ट्रीम और लैब्राडोर करंट जो है यहाँ पे आप, आप मिलते हैं और ये कौन सा एरिया है, Newfoundland, Newfoundland, okay. क्योंकि गल्फ स्ट्रीम क्या है, वार्म ओशन करंट है, लैब्राडोर करंट, करंट कौन सा है, ये आपका cold ocean, cold ocean current है। जहां पे आपका hot water and cold water ocean current मिलते हैं वहां पे फिशिंग ग्राउंड्स बनते हैं। सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात है फिशिंग ग्राउंड्स, क्लियर। अब सीधी सी बात है, जहां पे ठंडा और गर्म पानी मिलेगा वहां पे फॉग भी क्रिएट होगी। तो आपको अगर याद होगा टाइटैनिक ट्रेजेडी, वो टाइटैनिक ट्रेजेडी यहाँ पे ही देखने को मिली थी, क्योंकि यहाँ पे गल्फ स्ट्रीम और लैब्राडोर करंट जो है आपस में आके मिले थे, फॉग क्रिएट करी थी, जिसके कारण उनको शिप का नहीं पता लगा। फिर आगे जो ये नॉर्थ अटलांटिक करंट जो है आपका आगे क्रॉस करते हैं, नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट बनता है। आगे जाके ये इधर से, इधर से जो है आपका आर्कटिक ओशन की साइड पे ये चला जाता है। ये उसके बाद जो है आपका ईस्ट ग्रीनलैंड करंट बनता है यहाँ से, ठीक है ना, ईस्ट ग्रीनलैंड करंट। और फिर वो नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट के सा-, ये जो ईस्ट अटलांटिक करंट है ये नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट के साथ जाके मिलता है और फिर आगे दो ब्रांचेज आपकी क्रिएट हो जाती हैं और उसके बाद एक नॉर्वेजियन करंट आपका बन जाता है, ठीक है। और ये सारा का सारा आगे जो है आर्कटिक ओशन में जाके ये मिल जाता है, ये आर्कटिक ओशन में जाके ऐसे मिलता है आर्कटिक ओशन में, ओके। तो मतलब मेन यहाँ पे पॉइंट यहाँ पे याद क्या रखना है, यहाँ पे ये याद रखना है कि जब नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट आगे जाता है ये एंटलीज करंट बनता है और इसकी सदर्न ब्रांच जो है कैरेबियन सी, कैरेबियन करंट और गल्फ ऑफ मैक्सिको क्रॉस करके ये एंटलीज के आ, ये नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट एंटलीज पे मिलता है और ये फिर दोनों मिलते हैं आगे Florida current, then Gulf Stream, Labrador current आया, फॉग बनी, न्यू फाउंडलैंड बना, गल्फ स्ट्रीम आगे नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट, आगे ये क्रॉस करती है नॉर्वेजियन करंट के साथ और इधर आपका ईस्ट जो है आपका ग्रीनलैंड करंट वाला मिलता है और ये मिलके यहाँ पे, अ, आर्कटिक ओशन में चले जाते हैं।
नाउ द पार्ट इज कि नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट की एक ब्रांच नीचे की तरफ आती है, वो मिलती है आपकी कैनरी करंट के साथ। कैनरी करंट जो है आगे जाके सीधा मिल जाता है, फिर नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट के साथ मिल जाता है। तो इसी तरीके से ये अपना पूरा का पूरा रूट जो है ऐसे कवर करते हैं। This is very important point. तो आंसर इसमें क्या बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। अब अगर, अगर मैं बात करूं ये कैनरी करंट जो है वो कोल्ड ओशन करंट है आपका। गुआना जो, अ, अ, जो है ये तो है ही नहीं है। लेब्राडोर करंट जो है आपका कोल्ड ओशन करंट है, और नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट की अगर मैं बात करूं तो ये वार्म ओशन करंट है आपका। तो answer number D is a correct answer, answer number D. इनमें से कौन सी जगह पे कनेक्ट होता है साउथ अमेरिका और नॉर्थ अमेरिका? साउथ अमेरिका और नॉर्थ अमेरिका कनेक्ट होते हैं इस्थमस ऑफ पनामा से। पनामा का जो इस्थमस है वहां से कनेक्ट होते हैं, दिखाता हूं मैं आपको कैसे। ये है इस्थमस ऑफ पनामा और पनामा कैनाल, यहाँ पे है नॉर्थ अमेरिका और ये है आपका साउथ अमेरिका, यहाँ पे आपका एरिया कनेक्ट होता है। और हम ये भी कह सकते हैं कि ये अटलांटिक ओशन और पैसिफिक ओशन को जो है ये सेपरेट भी करता है, this zone, this is, this is very very important point, clear. और ये पनामा कैनाल जो है ये शिपिंग और ट्रैवल के लिए यूज किया जाता है ताकि जल्दी से जल्दी एक जगह से दूसरी जगह तक चीजें चलें। Very important point, clear. अच्छा, एक चीज आपको एक चीज और बताना चाहूंगा मैं कि जो इस्थमस होता है वो होता क्या है, what is the meaning of isthmus. Isthmus एक नैरो स्ट्रिप होता है, ये एक स्ट्रिप है ना, ठीक है, या तो दो बड़े लैंड मास को कनेक्ट करेगा या फिर सेपरेट करेगा। देखो दो लैंड मास को कनेक्ट करने वाला पार्ट या फिर दो वाटर बॉडीज को सेपरेट करने वाला पार्ट, उसे हम कहते हैं isthmus. This is very important. और इसकी शेप देखो इस तरीके से देखने को मिलती है, एस शेप, ऐसे एस शेप देखने को मिल रही है ऐसे, ठीक है ना। एस शेप के कारण यहाँ पे जब ओश-, आपके पैसिफिक ओशन से, जब पैसिफिक ओशन से यहाँ पे ल-, अ, अटलांटिक ओशन की तरफ आप जाते हैं, ठीक है, और तो हमें ऐसे दिखता है कि ये नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में जा रहे हैं। लेकिन ऐसे ही अगर हम अटलांटिक ओशन से, अटलांटिक ओशन से जब हम पैसिफिक ओशन की तरफ आते हैं तो ऐसा लगता है कि साउथ ईस्ट डायरेक्शन में हम जा रहे हैं। ये अगर ऐसे ट्रैवल करेंगे तो ऐसे लगेगा कि साउथ ईस्ट, क्योंकि ये ऐसे ट्रैवल करना पड़ेगा, ठीक है, और इधर इनको लगेगा नॉर्थ ईस्ट। कहने का मतलब पैसिफिक ओशन से अगर हम अटलांटिक ओशन में जाएंगे, ये आ जाता है क्वेश्चन, ध्यान रखना, ठीक है, पैसिफिक ओशन से अटलांटिक ओशन में अगर हम जाते हैं तो हमें दिखेगा north E, अ, north west direction, अ, सॉरी, नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन देखने को मिलेगी, नॉर्थ वेस्ट। और अगर हम अटलांटिक ओशन से पैसिफिक ओशन की तरफ जा रहे हैं तो हमें साउथ ईस्ट डायरेक्शन देखने को मिलेगी। और ये शेप के कारण होता है, ये एस शेप है तो इसीलिए आपको देखने को मिलता है इस तरीके का पार्ट। क्लियर? चलते हैं, तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा बी ऑप्शन बनेगा। और अटलांटिक ओशन जो है सबसे बिजिएस्ट ओशन है क्योंकि ट्रेड यहाँ पे सबसे ज्यादा होता है। तो अगला क्वेश्चन देखिए स्क्रीन के ऊपर, इनमें से कोल्ड लोकल विंड कौन सी है यहाँ पे? तो पहले तो आंसर टिक कर लेते हैं, mistral. Mistral is a local आपकी कोल्ड ओशन, कोल्ड विंड इसे हम कहते हैं। ये कहां से ब्लो करती है देखते हैं जी, ये देखिए जी, so here is a mistral, ठीक है। ये मिस्ट्रल जो है आपकी ब्लो करती है मेडिटेरेनियन, मेडिटेरेनियन कोस्ट के ऊपर, अ, जो है चलती है। This is important one. और एक ऑप्शन वहां पे आपका था सेंटा आना का, ठीक है। तो सेंटा आना यहाँ पे देखने को नहीं मिल रही, बट अदरवाइज मैं आप तुम्हें बता देता हूँ, सेंटा आना जो चलती है आपकी कैलिफोर्निया रीजन के पास चलती है, Santa Ana California region, okay, California. और उसके बाद एक चिनूक था, चिनूक भी था, तो चिनूक जो है ये है चिनूक, तो इसे हम कहते हैं जो है ये स्नो ईटर्स कहते हैं, स्नो ईटर। स्नो ईटर क्यों कहते हैं? क्योंकि ये बर्फ़ को खा जाता है, ठीक है, और रॉकी माउंटेन्स के ऊपर, और ये हॉट ड्राई विंड देखने को हमें मिलती है, hot dry wind, this is very very important question, clear. और यहाँ पे मैं कुछ और तुम्हें ना चीज़ें बताना चाहूँगा जो इंपॉर्टेंट है। ये फोइन है, ठीक है, फोइन जो है ये एल्प्स माउंटेन के ऊपर चलती है, एल्प्स माउंटेन के ऊपर, और ये भी हॉट विंड देखने को हमें मिलती है। कुछ इंपॉर्टेंट हम बात करेंगे यहाँ पे। खामसिन देख लीजिए, खामसिन जो है ये इजिप्ट में चलती है आपकी, ठीक है, और ये भी आपकी हॉट विंड है, हॉट विंड देखने को हमें मिलती है। और उसके बाद देखो सिरोको इज इंपॉर्टेंट, सिरोको भी आपकी हॉट वाली है, ये आपकी ये जैसे मिस्ट्रल आपकी मेडिटेरेनियन में चलती है, ठंडी है, लेकिन सिरोको आपकी हॉट वाली है, ये भी आपके मेडिटेरेनियन रीजन के ऊपर चलती है, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं यहाँ पे बोरा की, सो बोरा इज इंपॉर्टेंट. बोरा जो है ये कोल्ड विंड है आपकी, और ये चलती है आपकी Hungary to Italy, Hungary to Italy चलती है, ये याद रखना है। और these are very important point, समझ में आया। और this is very important. Blizzard याद कर लीजिए, ब्लिजर्ड पेपर में आ जाती है। ब्लिजर्ड जो है टुंड्रा रीजन में चल रही है और ये आपकी कोल्ड वाली जो है विंड देखने को हमें मिलती है। तो this is very very important point, clear, याद रखना है। ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पेपर में आ जाते हैं। तो यहाँ पे आंसर क्या बनेगा आपका, सी। और नॉर्थ इंडिया में जो गर्म हवा चलती हैं, गर्म हवाएं चलती हैं, एंड that is लू, उसको हम लू के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट, कावेरी रिवर फ्लो कहाँ से करती है देखते हैं पहले। तो here is the Kaveri river. Kaveri river जो है यहाँ पे चल रही है, ये आपकी कर्नाटका वाला पार्ट है। कर्नाटका में ब्रह्मगिरी रेंज है, यहाँ पे Brahmagiri range, okay. So Brahmagiri range से यहाँ पे चलती है और ये फ्लो करती है यहाँ से ऐसे, और यहाँ पे आपका डेल्टा बना लेती है, कावेरी डेल्टा, ओके। और ये सारा साल बहती है, इसीलिए इसको पेरिनियल रिवर के नाम से जानते हैं। जो सारा साल बहती हैं नदियां उन्हें हम पेरिनियल रिवर कहते हैं। कावेरी वाटर डिस्प्यूट जो है वो चार राज्यों में है, वाटर शेयरिंग को लेके कर्नाटका में है, ठीक है, और यहाँ पे आपका कर्नाटका में है, नीचे आपका इधर तमिलनाडु है, और ये आपका केरला वाला पार्ट है, और यहाँ पे पुडुचेरी वाला पार्ट है। तो मतलब इन चारों में वाटर वाटर को शेयरिंग करने के लिए इशू के ऊपर ये देखने को हमें मिलता है। This is very important point, clear. और ये जो जो आपकी कावेरी रिवर है ये वेरी यूजफुल है फॉर द इरिगेशन. क्यों इरिगेशन के लिए, सिंचाई के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि तुम्हें मैंने बताया है कि सारा साल बहती है, तो ये फ्लो कहाँ से करती है, अब ये क्वेश्चन है। तो यहाँ पे देखो जी, ये यहाँ पे डेल्टा बना लिया, तो इसका मतलब तमिलनाडु के बीच में है ये, और ऊपर कौन सा एरिया पड़ता है आपका, तमिलनाडु और कर्नाटका, सॉरी हाँ तमिलनाडु और कर्नाटका के बीच में ये चलती है। तो यहाँ पे आंसर क्या बनेगा, that is flow between the जो है Karnataka and the Tamil Nadu. Answer number C is the correct one, very important part. Okay, चलिए जी आगे बात करते हैं। इनमें से चार लोकल रीफ देखने को आपको मिलते हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कंजर्वेशन और मैनेजमेंट के लिए बताया। इनमें से कौन सा हमारा कोरल रीफ देखने को नहीं मिलता। कोरल रीफ की बात करते हैं तो यहाँ पे देखिए जी बहुत सारे कोरल रीफ हैं हमारे इंडिया में भी बहुत सारे कोरल रीफ हैं, लेकिन चार मेजर जो हैं वो कौन-कौन से हैं, ये देखिए लक्षद्वीप वाला पार्ट। अब लक्षद्वीप में ये सारे रीफ हैं, लक्षद्वीप के ये सारे रीफ हैं, जैसे ये देखो चेरियम है, ठीक है, ये चेरिया पानी है, बेलिया पानी है, तो these are the reef. Kavaratti is the capital of Lakshadweep. और इधर अगर मैं बात करता हूँ गल्फ ऑफ कच्छ की, तो यहाँ पे जो जोधिया, जामनगर, ओखा, ये सारे देखने को हमें मिलते हैं। So these are the areas, ठीक है, रैन ऑफ कच्छ में। फिर उसके बाद आपको देखने को मिलता है गल्फ ऑफ मन्नार में। गल्फ ऑफ मन्नार में कौन कौन से एरिया हैं, जैसे बेम्बार है, किला कराई है, ठीक है, और ये सारे एरिया जो एडम्स ब्रिज के पास हैं, ये सारे के सारे क्या हैं आपके गल जो है कोरल्स हैं। और इधर की अगर बात करें अंडमान निकोबार की, तो ये सारा एरिया जो है अंडमान निकोबार का है, जहाँ पे पूरी के पूरी जगह के ऊपर आपको देखने को मिलते हैं। सो इन शॉर्ट अगर मैं बात करूँ gulf of Kutch, Lakshadweep, gulf of Mannar और अंडमान निकोबार आइलैंड में, अगर अगर हम इन कोरल्स की अगर हम बात करते हैं तो कोरल्स के लिए ना कुछ आपको करैक्टरिस्टिक फीचर्स चाहिए होते हैं, जैसे कि शैलो वाटर चाहिए, बहुत ज़्यादा डीप वाटर नहीं चाहिए, शैलो वाटर चाहिए आपको इसको जिंदा करने के लिए, इसको रहने के लिए, क्लियर। और सेमी हार्ड कंडीशन चाहिए, और जब हार्ड कंडीशन चाहिए जी करने के लिए, मतलब रहने के लिए वाटर क्लीन चाहिए, ठीक है, लेकिन पानी गर्म होना चाहिए, ठंडा नहीं होना चाहिए, वाटर गर्म होना चाहिए। 20 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास टेम्परेचर होना चाहिए पानी का। सेलाइन कंडीशन जो है बड़ी हेल्पफुल करती हैं कोरल्स को ग्रो करने के लिए, और क्योंकि ये न्यूट्रिएंट सप्लाई वगैरह भी बहुत सारी अच्छी खासी करते हैं, तो ये मेन कंडीशंस होती हैं इन आपके कोरल, इन कोरल्स को आपके करने के लिए, ठीक है। तो अब क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि इनमें से कौन सा एरिया जो है कोरल का नहीं है, तो गल्फ ऑफ मन्नार है, गल्फ ऑफ खंबात नहीं है, खंबात नहीं है, कच्छ वाला इलाका जो है वो आपका कोरल है, लक्षद्वीप है, अंडमान निकोबार है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, क्योंकि ये ऑप्शन में नहीं है, answer number B. Asteroid belt जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है, दो प्लैनेट्स के बीच में। तो एस्ट्रॉयड बेल्ट जो है मार्स और जुपिटर के बीच में, ये तो रट्टा ही मार रखा होता है सबने, बट मैं आपको दिखाता हूँ। ये है जी एस्ट्रॉयड बेल्ट, ये मार्स और जुपिटर के बीच में देखने को आपको मिलती है। ओके, यहाँ पे क्या होता है, जो मिट्योर्स होते हैं ना, उल्का पिंड जिसे हम कहते हैं, मिट्योर्स वगैरह, वो यहाँ पे चलते हैं और यहीं पे भस्म हो जाते हैं, यहीं पे जल जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। कई बार क्या करते हैं, ये यहाँ से क्रॉस करके ना ऐसे धरती के ऊपर आ जाते हैं। जैसे धरती के ऊपर आएंगे तो नुकसान करेंगे। ऐसे हमारे इंडिया में भी गिरे हैं एक बार, तो वहां पे हमारे इंडिया में मिट्योरिटिक लेक बन जाती है, और वो कौन सी है, that is called आपकी लोनार लेक। लोनार लेक कहाँ पे है, महाराष्ट्र में। तो नुकसान करते हैं ये जहां पे भी गिरते हैं, ठीक है। एस्ट्रॉयड बेल्ट के अंदर ही एक आपका ड्वार्फ प्लैनेट देखने को मिलता है जिसका नाम है सीरस। और हमारे ड्वार्फ प्लैनेट और भी हैं, जैसे सीरस सबसे पहले आपको एस्ट्रॉयड बेल्ट में देखने को मिलता है, फिर उसके बाद प्लूटो है, मेक मेक है, एरिस है, होमिया है, आगे देखने को हमें मिलते हैं। और जो प्लैनेट सन के पास होते हैं, जैसे ये यानी कि एस्टेरॉयड बेल्ट के इस साइड पे मरकरी, वीनस, अर्थ और मार्स, ये सारे के सारे इनर प्लैनेट्स हैं और इनको रॉकी प्लैनेट्स के नाम से जानते हैं, टेरिस्ट्रियल प्लैनेट के नाम से भी जानते हैं क्योंकि यहाँ पे धरती है, ठीक है। जो एस्टेरॉयड बेल्ट के परे जो जितने भी हैं ये वाले, ठीक है, इनको हम क्या कहते हैं, गैस जाइंट्स, ओके। और इनको और क्या कहते हैं, जोवियन प्लैनेट, और क्या कहते हैं, आउटर प्लैनेट। ये सारे याद रखने हैं नाम तुम लोगों ने, ओके। तो यहाँ पे आंसर क्या बनेगा जी, बी ऑप्शन बनेगा correct answer, asteroid belt. Next, कौन सी रिवर फ्लो करती है विंध्यास और सतपुड़ा रेंजेस में फ्लो करती है? तो ये आंसर है इसका नर्मदा रिवर। तो देखते हैं कैसे, तो देखिए जी Narmada river, here is the Narmada river, ठीक है। सो नर्मदा रिवर जो है आपको एग्जैक्ट अगर मैं बताऊं तो ये है विंध्यास, ठीक है, विंध्या रेंज, और ये है सतपुड़ा रेंज, ओके। तो विंध्यास और सतपुड़ा के बीच में ये फ्लो करती है आपकी Narmada river, here is a Narmada, okay. So अब देखिए जी यहाँ पे ध्यान से, नर्मदा जो है अमरकंटक प्लेटू से स्टार्ट होती है, जैसे ही अमरकंटक प्लेटू से स्टार्ट होती है आगे चलती है। और नर्मदा रिवर को हम और क्या कहते हैं, रेवा रिवर के नाम से भी जानते हैं, क्या, रेवा रिवर, ठीक है। अमरकंटक में ये कौन सी रेंज है, मैकाल रेंज, मेकाल रेंज से स्टार्ट होती है यहाँ से, और वेस्ट फ्लोइंग है भाई, इधर को चल रही है तो इसका मतलब ये वेस्ट फ्लोइंग हो गई है, ठीक है। और ये क्रॉस कहाँ से करती है, अब ध्यान से समझिए ना, समझना है, क्योंकि स्टार्ट कहाँ से होती है, मध्य प्रदेश से, ठीक है। मध्य प्रदेश से क्रॉस हो रही है, ये गुजरात वाला एरिया को आपको पानी देती है ये, ठीक है। और इस मध्य प्रदेश के नीचे जो है यहाँ पे, मध्य प्रदेश के नीचे जो है छत्तीसगढ़ वाला इलाका, वहाँ से चलती है, वहाँ पे पानी मतलब पानी फ्लो करवाती है, और महाराष्ट्र में, तो चार स्टेट्स के बीच में शेयर करती है ये आपका फ्लो करता है पानी, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश एंड छत्तीसगढ़ वाला इलाका। और यहाँ पे बहुत बड़े डैम हैं, जैसे महेश्वर डैम देखिए बात करें, सरदार सरोवर डैम की अगर हम बात करें, ठीक है, नर्मदा सागर डैम की बात करें, ओमकारेश्वर डैम की अगर हम बात करते हैं, इंदिरा गांधी सागर डैम की बात करते हैं। और इस रिवर को लाइफलाइन बोला जाता है मध्य प्रदेश की और गुजरात की लाइफलाइन बोला जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्लियर। तो इसका आंसर क्या बनेगा आपका, दैट इज सी ऑप्शन बनेगा, Narmada is the correct answer. Here is the Narmada, okay, here is the Narmada. अब यहाँ पे देखो तापी, तापी बिल्कुल जो है ना, तापी बिल्कुल आपके नर्मदा के साउथ में चलती है ये, ठीक है। और तापी जो है ना, ये बड़ा ओरिजिनेट कहाँ से होती है, मुल्तई, मुल्तई रिजर्व फॉरेस्ट से आपकी स्टार्ट होती है। वेरी इंपॉर्टेंट। तापी के ऊपर मैं आपको जस्ट ऐसी बता देता हूँ कुछ डैम्स वगैरह, जैसे काकरापार है, पेपर में आ जाता है, उकई डैम है आपका, गिरना डैम है, these are the important example, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो माही रिवर है ये वाली, ठीक है। माही रिवर जो है आपकी ओरिजिनेट कहाँ से होती है, ये मा, माही रिवर वैसे इधर से स्टार्ट होती है मध्य प्रदेश से ऐसे, क्योंकि ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को ऐसे काटती है, ऐसे दो बार, ओके, ऐसे काटती है। तो इसका मतलब माही रिवर जो है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार काटती है, दिस इज इंपॉर्टेंट वन. अब ये जो माही रिवर है ना, ये ओरिजिनेट कहाँ से हो रही है, यहाँ से, that is the Dhar range, Dhar district से स्टार्ट होती है मध्य प्रदेश से, और ये कहाँ पे गिर रही है, यहाँ पे आके गिर रही है गल्फ ऑफ कैम्बे में गिर रही है, गल्फ ऑफ कैम्बे में। और माही के ऊपर जो है कुछ डैम्स हैं, जैसे माही बजाज सागर डैम, Mahi Bajaj Sagar dam, Kadana dam. तो these are the important one. Okay, and one more is the, यहाँ पे ऑप्शन में नहीं है, चलो कोई बात नहीं, यहाँ पे याद कर लीजिए, यहाँ पे एक साबरमती रिवर भी है, साबरमती। साबरमती जो स्टार्ट होती है राजस्थान से स्टार्ट होती है, उदयपुर डिस्ट्रिक्ट से स्टार्ट होती है, और ये आपका यहाँ पे चार नदियाँ हैं ये, और क्या बनाती हैं वो, एस्चुरी बनाती हैं। चार नदी, चार नदियाँ एस्चुरी बनाती हैं, कौन कौन सी, साबरमती हो गया है, ठीक है, और उसके बाद ये नर्मदा हो गया है, number two, number two Narmada, number three is Tapi, ठीक है, number three is Tapi and number four is Mahi. Repeat कर रहा हूं मैं, अ, नर्मदा, तापी, माही एंड साबरमती, ये चार नदियां जो हैं एस्चुरी बनाती हैं। This is very very important point, clear. और यहाँ पे एक रिवर है, रिवर है आपकी यहाँ पे रिवर लूनी, यहाँ पे नहीं दिख रहा, चलो कोई बात नहीं। रिवर लूनी, लूनी रिवर जो है ना वो आपकी रैन ऑफ कच्छ में रास्ते में ही खो जाती है, और ऐसी नदियाँ जो रास्ते में ही खो जाती हैं ना, इन्हें हम और क्या कहते हैं, एफिमरल रिवर के नाम से जानते हैं, कि जो अपने डेस्टिनेशन तक नहीं पहुंच पाती, या फिर इसको क्या कहते हैं, एंडोरिक, एंडोरिक, एंडोरिक रिवर के नाम से भी जानते हैं। This is very important point, clear. याद रखने हैं सारे क्वेश्चन तुम लोगों ने। चलिए आगे बात करते हैं। यहाँ पे कुछ पेयर्स हैं, आपको बताना है कि कौन सा पेयर जो है करेक्टली मैच है। कॉर्बेट नेशनल पार्क जो है गंगा नहीं, कॉर्बेट से रामगंगा क्रॉस करती है आपकी रामगंगा, ठीक है। और काजीरंगा की अगर मैं बात करता हूं तो काजीरंगा मानस है, गलत हो गया। काजीरंगा जो है ब्रह्मपुत्रा रिवर क्रॉस करती है यहाँ से, और दीपू, मोरा दीपलू एंड मोरा धनसिरी वगैरह। साइलेंट वैली जो है कावेरी है, ये भी गलत है। साइलेंट वैली से जो है आपकी कुंथी पूजा, कुंथी पूजा रिवर क्रॉस करती है, तो ये तीनों के तीनों गलत हैं। तो none of pair is the correct one, answer number D is the right one, okay. और कॉर्बेट नेशनल पार्क वैसे उत्तराखंड में है, काजीरंगा जो है आपका असम में है, और साइलेंट वैली केरला में है। और काजीरंगा नेशनल पार्क में वन हॉर्न राइनो रहता है, वन हॉर्न राइनो के लिए बड़ी फेमस है, ये याद रखना है, ठीक है। सो रिपीट कर रहा हूं मैं यहाँ पे, here is the Corbett National Park and here is the Kaziranga and one more is the, one more option is the that is called आपका ऑप्शन था, क्या ऑप्शन था, साइलेंट वैली, ठीक है। Here is the Silent Valley Kerala, okay. So ये याद रखने हैं आप लोगों को, और वैसे भी पेपर में आ जाते हैं इस तरह के क्वेश्चन, याद रखना। इनमें से कौन सी रिवर के ऊपर जो है माजूली आइलैंड बनता है, जो कि वर्ल्ड में वन ऑफ the biggest और लार्जेस्ट रिवर आइलैंड है, कहाँ पे है ये? ये है आपका ब्रह्मपुत्रा के ऊपर। कैसे देखते हैं, so here is the Brahmaputra और असम में ये बनता है आपका Majuli island. This is very important. अब तो ये डिस्ट्रिक्ट भी घोषित कर दिया गया था। और यहाँ पे जो असम में ना, ये माजूली आइलैंड में कौन कौन से ट्राइबल पीपल रहते हैं, कौन कौन सी ट्राइब रहती हैं, मिसिंग ट्राइब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, दियोरी ट्राइब रहती है, ठीक है, अहोम ट्राइब रहती है, एंड सोनोवाल, सोनोवाल।
It's Kacharis, Sonowal Kacharis, ये ट्राइब रहते हैं। This is very very important question, clear. और यहाँ पे एक फेस्टिवल है जिसे हम कहते हैं अली आई लिगांग, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। ये फेस्टिवल बहुत अच्छे तरीके से सेलिब्रेट करता है, ये मिशिंग ट्राइब सेलिब्रेट करती है यहाँ पे, Mishing tribe, very very important point, clear. और ये आपका लोकेटेड भी पता कहाँ पे है, ये जो माजुली आइलैंड है नेशनल वाटरवे टू के ऊपर, नेशनल वाटरवे टू के ऊपर लोकेटेड है, ये याद रखना। और वो नेशनल वाटरवे टू जो है ना ब्रह्मपुत्रा के ऊपर है। जैसे कि एग्जांपल अगर देखिए जी, ये है आपका नेशनल वाटरवे टू, ये वाला, ठीक है, यहाँ पे ही है आपका national waterway two Brahmaputra river के ऊपर है आपका, ये याद रखना है, ठीक है। ये मिलता है सदिया एंड दुबरी वाला इलाका, ठीक है। और नेशनल वाटरवे वन भागीरथी यानी कि गंगा भागीरथी हुगली हल्दिया और इलाहाबाद वाला पार्ट आ जाता है। नेशनल वाटर वे थ्री जो है ये आपका वेस्ट कोस्ट के ऊपर है, ये वाला, ठीक है। And that is called cham that is called Chamkara Udyog, it's called Udyog Madal, ठीक है। और नेशनल वाटरवे फोर जो है कृष्णा रिवर के ऊपर है, that is Muktyala Vijayawada वाला पार्ट, ठीक है। ये पॉइंट याद रखना बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, ये आपको देख लेना एक बार, नजर मार लेना, ये इंपॉर्टेंट है। वन टू थ्री फोर बड़े इंपॉर्टेंट है, याद रखें, ओके। चलिए जी आगे बात करते हैं। तो ये क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिया था, that is on the Brahmaputra. और next question is largest irrigation canal कौन सी है? इरिगेशन सिंचाई के लिए कौन सी कनाल है? That is the Indira Gandhi canal. अभी इंदिरा गांधी कनाल कहाँ पे है? ये ये पंजाब में हरिके बैरेज है, ठीक है, हरिके बैरेज है। ये हरिके बैरेज से, क्योंकि हरिके बैरेज बनता है ब्यास और सतलुज के मिलने से, ब्यास और सतलुज यहाँ पे मिलते हैं और वहाँ पे आपका हरिके बैरेज स्टार्ट होता है और फिर आगे जाके ये आपका इंदिरा गांधी कैनाल चलती है यहाँ पे, ओके। और ये पंजाब से क्रॉस करती है, ठीक है, पंजाब से क्रॉस करती है, फिर आपके राजस्थान के थार डिस्ट्रिक्ट तक पहुंच जाती है, थार डिस्ट्रिक्ट तक ये पहुंच जाती है। वन सेवन वन सिक्सटी सेवन जो है ये किलोमीटर की लंबाई है पंजाब और हरियाणा में, ठीक है, और थर्टी सेवन किलोमीटर की लंबाई है इसकी राजस्थान में, ठीक है, और आपका पानी को शेयर करती है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? Indira Gandhi canal is the correct one, Indira Gandhi canal, very very important point. Rudrasagar and Lakwa oil field जो है ये कहां पे देखने को हमें मिलते हैं? ये ऑयल जो आपके ऑयल फील्ड्स हैं ये आपके मिलने मिलते हैं हमें असम में, आंसर नंबर वन। लेकिन यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट हैं यार, ये याद कर लेना, पेपर में आ जाते हैं। जैसे अगर मैं बात करूँ जामनगर, ठीक है, जामनगर की बात करते हैं, यहाँ पे क्वाली की बात करते हैं तो this is in the Gujarat वाला हिस्सा। बाड़मेर की बात करते हैं राजस्थान में, पानीपत हरियाणा, ठीक है, बठिंडा पंजाब, ये ऑयल आपके ये हैं ऑयल फील्ड्स हैं ये, ठीक है, मतलब रिफाइनरीज वगैरह हैं। मथुरा दिल्ली, मथुरा, ठीक है, यूपी में, और मध्य प्रदेश में बीना वाला इलाका, मुंबई, ठीक है, महाराष्ट्र, और मंगलुरु, कोची, यहाँ पे गुवाहाटी है, गुवाहाटी असम में, नुमालीगढ़ असम में, दिगबोई असम में, ठीक है। तो these are very important point. ये बरौनी जो है बिहार में, हल्दिया वेस्ट बंगाल में, पैराद्वीप उड़ीसा में, विशाखापट्टनम जो है आपका आंध्र प्रदेश में, यनम पौंडुचेरी में, मनाली चेन्नई और काराइकल पुडुचेरी, नागापट्टनम वाला हिस्सा। तो these are very important point, clear. ये रिफाइनरी के maps हैं, ये पेपर में आ जाते हैं, पेपर में अच्छे तरीके से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है। ये जो ये नागापट्टनम है ना, नागापट्टनम तमिलनाडु में है, not in the Puducherry. Puducherry में काराइकल वाला हिस्सा है, ठीक है। आंध्र प्रदेश में देखो तातीपाका वाला हिस्सा है आपका, ओके। और ये जो ये है it's called Bongaigaon, Bongaigaon जो है असम में देखने को आपको मिलता है। मुंबई में मुंबई रिफाइनरी देखने को मिलती है, बीना रिफाइनरी यहाँ पे, हल्दिया बता दिया तुम्हें मैंने, ठीक है। सो this is, ये मनाली वाला यार इंपॉर्टेंट है, मनाली आप कहीं हिमाचल मत पहुँच जाना, मनाली जो है चेन्नई में है, ठीक है, चेन्नई में है, तमिलनाडु वाला हिस्सा है आपका यहाँ पे, okay. So these are very very important point, याद रखना, पेपर में आ जाता है। और यहाँ पे वादिनार भी है, वादिनार, जामनगर, क्वाली, ये this is in the Gujarat, okay. चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है highest mountain peak of the peninsular India, प्रायद्वीपीय भारत की। पेनिसुला होता क्या है? जो तीन साइड से पानी से घिरा हो, जैसे नीचे इंडियन ओशन है, इधर बे ऑफ बंगाल है, इधर अरेबिक सी है, तो ये पेनिसुला वर्ड यूज किया जाता है। और उसके सबसे बड़ी ऊंची चोटी का नाम क्या है? अनाईमुड़ी। आंसर is a, ठीक है, Anamudi is the correct one. ये अनाईमुड़ी, अनाईमुड़ी जो है ना, ये अन्नामलाई हिल्स का पार्ट है, अन्नामलाई हिल्स का। और यहाँ पे एक गैप है आपका, वो गैप कौन सा है? ये वो गैप कौन सा है? पालघाट गैप। वो कौन सा है? Palghat gap. This is important one. Palghat gap को पलक्कड़ गैप के नाम से भी जानते हैं, पलक्कड़ गैप, ठीक है। ये पलक्कड़ गैप है कहाँ पे? तमिलनाडु और केरल के बीच में है। यहाँ पे मैं इसलिए नहीं लगा रहा ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो जाए। तमिलनाडु और केरल के बीच में देखने को आपको मिलता है यहाँ पे, ओके। अगर मैं बात करूं आपसे यहाँ पे, अच्छा ये जो आपका आंसर क्या बनेगा, ये अनाईमुड़ी, ठीक है। यहाँ पे हिल्स देखो, कार्डेमम, अन्नामलाई और पालन हिल्स। तो अगर आपसे पूछा बिल्कुल दक्षिण में लगाओ जी, दक्षिण से साउथ से नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ लगाओ, तो कैप वर्ड याद रखना। कैप वर्ड में क्या है? कार्डेमम, अन्नामलाई और पालनी हिल्स देखने को हमें मिलती हैं। और ये है दोदा बेटा। दोदा बेटा जो है वेस्टर्न घाट जहां पे और ईस्टर्न घाट आके मिलते हैं नीलगिरी माउंटेन्स के ऊपर, उसकी सबसे ऊंची चोटी का नाम है दोदा बेटा। वेस्टर्न घाट की तो अनाईमुड़ी होगी, ईस्टर्न घाट की महेंद्रगिरी आपको देखने को मिलती है जो कि रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलती है उड़ीसा में, ठीक है। सतपुड़ा और विंध्यास के बीच में मैंने आपसे बात ही कर ली थी, यहाँ पे बीच में क्रॉस करती है आपकी नर्मदा। अरावलीज की गुरु शिखर है, okay. So these are very important. Answer इसमें क्या बनेगा जी आपका? ए ऑप्शन बनेगा। लॉन्गेस्ट रिवर वर्ल्ड की कौन सी है यहाँ पे? तो लॉन्ग रिवर जो है आपकी कौन सी है? That is a river Nile, सबसे बड़ी आपकी रिवर है। ये देखते हैं कहाँ से। सो, यहाँ पे रिवर नाइल है, ये देखो जी, इसका जो मेन सोर्स है ना वो लेक विक्टोरिया वाला हिस्सा है, लेक विक्टोरिया जो कि अफ्रीका में देखने को आपको मिलती है और बुरुंडी के बिल्कुल थोड़ा सा थोड़ा सा दूर है यहाँ पे, ठीक है, farthest from the Burundi, okay. और ये रिवर रिवर नाइल जो है ये फ्लो कहाँ से करती है? ये देखो ऐसे जब क्रॉस करेगी ना, ये क्रॉस करके कर क्रॉस करके ये मेडिटेरेनियन सी में जाके गिरेगी, ओके। और नाइल बेसिन का जो इलाका है ये कौन कौन से एरियाज को क्रॉस करता है? ये आपका ये क्रॉस करता है तंजानिया को नंबर वन, बुरुंडी को number two, number three is Rwanda, ठीक है, और number four is the Congo, ठीक है, uh, here is the Congo and, uh, one more is the Kenya वाला पार्ट, ठीक है, one more is the Kenya वाला पार्ट, ओके। तो यहाँ से क्रॉस करता है ये, ठीक है, ये बेसिन ह्यूज है, बहुत बड़ा बेसिन है ये, इन कंट्रीज, ये मतलब बाउंड्रीज को, आ, मतलब, अ, बेसिन इतना इन, इन कंट्रीज में चलता है इसका, Congo, Rwanda, Burundi, Tanzania and Kenya. फिर आगे जाते हैं, ये वाइट नाइल है और इधर से लेक ताना जो है ये ब्लू नाइल मिलती है, खारतौम वाले इलाके पे मिलती है, और फिर आपके जाके आगे लेक नासिर के ऊपर असवान डैम है जो पहला क्वेश्चन था हमारा, और फिर जाके ये कैरो के पास जो है ये बहुत बड़ा delta that is Mediterranean Sea के पास जाके ऐसे गिर जाती है। तो this is very important point. तो आंसर इसमें क्या बनेगा, नाइल। अमेजॉन साउथ अमेरिका में है, ब्रह्मपुत्रा तो हमें बात ही कर ली, माजूली आइलैंड। मिसिसी की, मिसिसिपी के ऊपर इस तरीके से ना बर्ड फुट डेल्टा बनता है, बर्ड फुट डेल्टा, ये याद रखना है। चलिए जी, गोबी डेजर्ट आपका कहाँ पे देखने को मिलता है? So where is the Gobi desert? Gobi desert is here. Gobi desert जो देखने को आपको मिलता है, so that is seen in the Asia वाला पार्ट। तो आंसर इसमें पहले तो टिक करते हैं एशिया वाला पार्ट, ठीक है। और यहाँ पे एशिया में भी कहाँ पे, दैट इज चाइना नॉर्थ में है और मंगोलिया जो होता है वो आपका सदर्न में है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, uh, that is the northern China and, uh, southern Mongolia, southern Mongolia, Mongolia और आपका नदर्न चाइना, चाइना और मंगोलिया के बीच में है, ठीक है, चाइना और मंगोलिया के बीच में देखने को मिलता है आपका Gobi desert. This is very important point, clear, याद रखना है ये पॉइंट। और यहाँ पे कुछ और भी डेजर्ट बड़े इंपॉर्टेंट हैं, जैसे अंटार्कटिका की बात करें भाई, ये तो पोलर रीजन में है आपका, ठीक है, और अंटार्कटिका में देखने को मिलता है। आर्कटिक वाला ऊपर चला गया है ओशन के पास आपका। यहाँ पे सहारा डेजर्ट है जो कि अफ्रीका के नॉर्थ अफ्रीका में देखने को आपको मिलता है। और अरेबियन डेजर्ट है आपका यहाँ पे सब ट्रॉपिकल है, अरेबियन पेनिसुला में देखने को मिलता है। गोबी मैंने आपको बता दिया। Patagonian is very important, cold है, अर्जेंटीना में देखने को आपको मिलता है। और उसके बाद है ग्रेट विक्टोरिया जो कि आपका ऑस्ट्रेलिया में देखने को मिलता है। This is very important point. ये है कालाहारी, अफ्रीका में है, सब ट्रॉपिकल है। नामीबिया जो है सब ट्रॉपिकल है आपका, अ, अफ्रीका में देखने को मिलता है। और ग्रेट बेसिन देखने को मिलता है नॉर्थ अमेरिका में, this is very very important, ठीक है। और ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। Great Sandy, great Sandy Australia में है, ठीक है। सिम्पसन इसमें है, गिब्सन इसमें है, ठीक है। और, अ, these are very important point, these are very very important point, clear. Sonoran जो है आपका, अ, सोनोरन जो है मैक्सिको में है, यूएस में देखने को आपको मिलता है, ओके। और यहाँ पे लिखा हुआ है काइजल कम, काइजल कम जो है आपका ये बाउंड्री शेयर करता है किसके साथ, that is a Uzbekistan, Turkmenistan और कजाकिस्तान के साथ शेयर करता है। यहाँ पे है तकला मकान, तकला मकान कोल्ड है, ये चाइना में है आपका, ठीक है, चाइना में देखने को आपको मिलता है। और उसके बाद अगर मैं सिम्पसन की बात करूँ, ये मैंने, मैंने आपको बता ही दिया है। और एटाकामा डेजर्ट पेपर में पूछ लिया जाता है, that is in the South America, okay. Namibia हमने बात कर ली। So these are the different different oceans in the world. Answer number C is the correct one.
नेक्स्ट है जी, अंडमान निकोबार आइलैंड को सेपरेट करने वाला चैनल कौन सा है? तो that is the 10 degree channel, answer number 1, 10 degree channel is the correct one. और लक्षद्वीप और मिनिकॉय को सेपरेट कौन करता है? 9 डिग्री चैनल। लेकिन मैं आपको बहुत डिटेल में समझाऊंगा यहाँ पे। So here is the 10 degree channel. 10 degree channel जो है आपका ये लिटिल अंडमान और आपके कार निकोबार के बीच में देखने को मिलता है। ये अंडमान निकोबार आइलैंड जो बने हैं ना, जो इंडिया की इंडियन प्लेट है, ठीक है, और बर्मा की जो है आपकी बर्मीज प्लेट है, बर्मा माइनर प्लेट, ये इन दोनों का कोलिजन होता रहा है और इसके कारण बने हैं। और जो आपका जो that is the Andaman Nicobar है, ये एक्सटेंशन है आगे, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे है Arakan Yoma, Arakan Yoma, Arakan Yoma जो है रेंज है, ये म्यांमार की रेंज है, म्यांमार की। सो वहां का ये कॉन्टिन्यूशन है आगे, that is the आपका अंडमान निकोबार आइलैंड। यहाँ पे डंकन पैसेज देखिए, डंकन पैसेज जो है लिटिल अंडमान और साउथ अंडमान को जो है आपका डिवाइड करता है। साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान को जो डिवाइड करने वाला पैसेज है वो है डंकन पैसेज। और पोर्ट ब्लेयर है जो कि कैपिटल है यहाँ की, ठीक है। और सारे अगर मैं निकोबार आइलैंड्स की अगर मैं बात करता हूँ तो कार निकोबार जो है आपका बिल्कुल नॉर्थ मोस्ट देखने को हमें मिलता है। सैडल पीक जो है यहाँ पे नॉर्थ अंडमान में सबसे ऊंची चोटी है यहाँ पे सैडल पीक, और सबसे हाईएस्ट पॉइंट है यहाँ का अंडमान निकोबार आइलैंड का। रिची आर्कीपेलागो जो है ये कहाँ पे है? अंडमान में देखने को आपको मिलता है। और यहाँ पे ही आपके जो है बहुत सारे आइलैंड्स देखने को मिलते हैं। जैसे अगर मैं बात करता हूँ ग्रेट अंडमान की बात करता हूँ, नील आइलैंड की बात करता हूँ, हैवलॉक आइलैंड की बात करता हूँ, तो these islands are seen in the Ritchie archipelago. This is very important point, clear. और साउथ अंडमान में आपका रॉस आइलैंड देखने को हमें मिलता है, रॉस आइलैंड, ठीक है। और नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने रॉस आइलैंड का जो नाम रखा था वो रखा था that is the शहीद सुभाष चंद्र, सुभाष चंद्र बोस द्वीप रखा था, ठीक है। और नील आइलैंड जो कि आपका रिची आर्कीपेलागो में है, इसका नाम रखा गया है शहीद, शहीद द्वीप। और हैवलॉक नाम का, हैवलॉक का नाम रखा गया है स्वराज द्वीप, याद रखना। अंडमान की बात करते हैं तो अंडमान में हमारे जो है चार निग्रिटो ट्राइब्स रहते हैं, निग्रो पीपल्स, ठीक है, चार Negrito tribes, and that is a great Andamanese, Onge, Jarawas, okay, and one more is a Sentinelese, ये रहते हैं अंडमान में। निकोबार वाले इलाके में कौन से रहते हैं? शॉम्पेन, शॉम्पेन एंड निकोबारीज, ये आपके ट्राइबल पीपल रहते हैं यहाँ पे। So this is very important. तो आंसर इसमें क्या बनेगा? 10 degree channel is the right one. The part of Himalaya lying between the Sutlej and the Kali river is known as. Kali river और सतलज रिवर के बीच में कौन सा है? काली रिवर यहाँ पे है और सतलज रिवर यहाँ पे है, और इसके बीच में आपके कुमाऊं हिमालयाज देखने को मिलते हैं। तो पहले तो टिक करते हैं, तो answer number C, Kumaon Himalayas is the correct one, very very important point, clear. अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे कुमाऊं हिमालयाज हो गए हैं, अगर बात करें इंडस और सतलज के बीच में तो वो है आपके पंजाब हिमालयस। सतलज और काली रिवर के बीच में देखें तो कुमाऊं हिमालयस। काली और तीस्ता के बीच में देखें तो नेपाल हिमालयस। तीस्ता और ब्रह्मपुत्रा के बीच में देख लें तो आपके असम हिमालयस देखने को मिलते हैं। So this is the regional division of the Himalayas. Clear? तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा correct one.
I hope guys आप लोगों को क्लास अच्छी लगी होगी। कैसा लगा लेक्चर कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना, ठीक है, अपने राय जरूर देना, और इसका सेकंड पार्ट कब आए वो भी जरूर बताना। लेकिन उससे पहले आपको करना क्या है, आ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और लाइक कर देना है अगर आपको अच्छी लगी। इंप्रूवमेंट है क्या चाहिए वो भी आप लिख सकते हैं फ्रीली, ठीक है। और दूसरी बात ये है कि आपको सारे लेक्चर्स की जो इंफॉर्मेशन है वो मिलती है हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर। सारे लेक्चर्स, पीडीएफ सब कुछ यहाँ पे शेयर किया जाता है, सो डैट आप लोगों को आगे हेल्प मिल जाए और कोई लेक्चर ढूंढने की जरूरत ना पड़े और सब कुछ इंफॉर्मेशन यहाँ पे आपको मिल जाए। इस सारे सोशल मीडिया हैंडल्स के लिंक जो हैं डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में भी गिवन है, क्लिक करना और वहां से आप सीधा जुड़ सकते हैं। ओके, और अगर आप किसी गवर्नमेंट एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि अगर मैं कहूं पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी इंडिया के स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, और इसमें आपके, अ, हमारे लिए एक कोर्स है और मैंने बनाया हुआ कोर्स है, सारा कुछ मैंने पढ़ाया है यहाँ पे स्टेट पीसीएस का महापैक, और इसमें chapter wise topic wise MCQs हैं, थियोरी है, और जि-, जिस तरीके के आजकल के स्टेट पीसीएस के एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं इन डेप्थ वाले ऑप्शंस, अ, मैनिपुलेशन करने वाले, तो वो भी हमने यहाँ पे डिस्कस किए हैं। क्लियर? और दूसरा कोर्स है हमारा SSC Mahapack. अगर आप One Day Exams की आप तैयारी कर रहे हैं या आप पढ़ रहे हैं SSC का एग्जाम पढ़ रहे हैं, तो मैं कहूंगा SSC Mahapack लीजिए। ये दोनों कोर्सेज जो हैं आप लोगों को, आपको इंडिविजुअली कोर्स one two double nine rupees में आपको मिल जाएंगे एक साल की वैलिडिटी के साथ। आपको कोड यूज करना है दैट इज शिवा। अगर आप शिवा कोड यूज करेंगे तो आपको जो डिस्काउंट है वो आपको मिल जाएगा। इन सभी कोर्सेज को आप ढूंढेंगे कहां पे, कहां पे आपको मिल सकते हैं, Study IQ ऐप और वेबसाइट के ऊपर आपको मिलेंगे। जैसे आप Study IQ ऐप और वेबसाइट खोलेंगे वहां पे सर्च बार में डाल देना SSC Mahapack by doctor Vipan, state PCS Mahapack by doctor Vipan, तो आपको नजर आ जाएगा। फिर भी कोई बात नहीं, कोई दिक्कत आई, नहीं पता लगा, तो इस वीडियो के खत्म होने के बाद डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मैं उसका लिंक डाल दूंगा, तो वहां से भी आप क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं और अपनी प्रेपरेशन को आगे बढ़ा सकते हैं। क्लियर? कैसा लगा लेक्चर जरूर बताना। So thank you so much guys, all the very best, और मिलेंगे नेक्स्ट क्लासेस में कभी, अ, इन्हीं महा, अ, आई मीन maps की क्लासेस में, फिर और जल्दी क्लास बनाएंगे। So thank you so much, good luck, take care, bye bye, जय हिंद। Thank you so much guys.